बागलपूर सदर अस्पताल और जवाहरलाल नहरू चिकित्सा महाविद्याले अस्पताल मायागन में लगातार डेंगू मरीजों की संख्यां बढ़ती ही जा रही है जबकि जिले के कई प्राइवेट नर्सिंग हॉम में भी डेंगू के मरीजों का इलाज जारी है वहीं जिले में डेंगू बीमारी के बढ़ते प्रकूप को देखते हुए इस पर लगाम लगाने के लिए स्वास्त विभाग और जिलादिकारी सुपरत कुमार सेन के द्वारा सभी अस्पताल प्रबंधन को जरूरी दिसा निर्देश दिया गया है इसको लेकर गुरुबार को जिलादिकारी सुपरत कुमार सेन ने जैपरकास नारायन सदर अस्पताल का और चक निर्देशन किया और डेंगू मरीज के अलावा अन्न बीमारी से ग्रसित मरीजों के इलाज के लिए मुकमल वैवस्था करने का निर्देश स्वास्त इसको लेकर जिलादिकारी सुपरत कुमार सेन ने कहा कि जल्दी अगर वैवस्था में सुधार नहीं हुआ तो दोस्यों के खिलाप कारवाई भी की जाएगी कोई निर्क्षन के बाद जिलादिकारी सुपरत कुमार सेन ने कहा कि जिले में डेंगू के मामले लगातार बढ़ रहे हैं जिसको लेकर अस्पताल में 100 फैवरिकेटेड बेट लगाए गये हैं और फैवरिकेटेड इस्ट्रक्चर विभाग में भरती डेंगू के मरीजों का इलाज अच्छे से चल रहा है जबकि स्वास्त विभाग के द्वारा इसी तरह का एक भवन मायगन अस्पताल में भी जल्द बनाये जाने के लिए विभाग ये परिक्रिया चारी है इसके अलावा डीम ने कहा कि 30 वेड के आईसियू का भी कार्य दो तीन दिन में पूरा कर लिया जाएगा जबकि नबगचिया और कहलगाओं में भी मरीजों के इलाज के लिए करीब 60 वेड उपलब्द कराया गया है वही सदर अस्पताल में हर जगह पर साप सफाई की वेवस्था को अभी लंब दुरूस्त कराने की बात डीम ने कही देंगू के मामले लगातार जो है वो बढ़ रहे हैं और उसको लेकर के जो सौ बेड का फैबरिकेटर जो हम लोगों का प्री फैबरिकेटर अस्पताल में बना है पुरा एक सिस्टम उसको पूरी तरह से अक्टिवेट कर दिया गया है और उसमें काफी संख्या में मरीज भरती है लगबग फुल है वो और बहुत अच्छे से जो है वहाँ पे मरीजों का इलाज चल रहा है इसके अतिरिक्त हम लोगों का प्रयास है कि इसी तरह का एक और स्ट्रक्चर जो है जेरे अमसी अच में अस्पताल में बना दिया जाए उसके लिए विभाग के इसकर से अब लेबल हो जाएगा इसके अतिरिक्त कुछ अतिरिक्त बेड्स को चुकि बेड्स की भी कमी वहाँ पाई गई है तो 30 बेड्स मा आएगे इसके अतिरिक्त हम लोग जो जिला में जो सिविल सर्जन के डिफरेंट ऑफिसेस में अफिसे नोगच्छियान मंदली अस्पताल इसके अतिरिक्त सदर हस्पताल में थोड़ा सा कॉडिनेशन का इशू जो है यहां के टीम में देखने को मिल रहा है सिविल सर्जन की टीम में तो इसमें भी अफिक्षित सुधार किया जाएगा कुछ कमिया भी पाई गई है जैसे साफ सफाई सोचाले की कमी जो है वो भागलपुर में बालू माफियाओं पर नकेल कसने के लिए पुलिस परसासन कई हतकंडे अपना रही है लेकिन बालू माफिया अवैद रूप से बालू खनन करने से बाज नहीं आ रहे हैं रात गहरी होते ही बालू माफियाओं का गोरग धंदा सुरू हो जाता है और परसासन इसको लेकर मुस्तैद रहने की भी बात करती है लेकिन बाब जूद इसके यह काला कारोबार धरले से जारी है वहीं इसको लेकर बिदिवेवस्था डीस पी डॉक्टर गौरब कुमार ने देरराट टीम गठित कर कजरैली थाना चेतर में अभैद रूप से बालू खरीद बिकरी करने वाले माफियाओं पर नकेल कसने के लिए वियान चलाया जिसमें पुलिस ने बालू के 16 ओवरलोड ट्रैक्टर को चप्त किया है करने के गुप्तान्त वरियफिशत इशक भागलपूर के दिशान रिदेश में एक टीम का गठन किया गया और इस टीम ने कल रात परी बारा बजे से लेके सुबा चार बजे तक अवैद खरन के विरुद कारवाई की जिसमें 14 ट्रैक्टर अवैद बालू के साहत पकड़ा अवैद बालू के अगेंस्ट और अधी जो हमें आकड़ा जो मिला है हमारे पूरे रेड का और अवैद खरनमी के जुरुद जो हमने कारवाई की है उसमें वर्ष यूलाई 2022 से जून 2023 तक जो अवैद खरनमी प्रतिशत बढ़ोतरी है जो ये आकड़ा मिला है उसमें प्रा देंगू बीमारी के बड़ते प्रकोप को देखकर राजसरकार के साथ स्वास्त बिभाग और भागलपूर जिलापरशासन इससे बचाओ को लेकर कई कदम उठा रही है इसको लेकर जिलापरशासन के द्वारा आम लोगों को देंगू बीमारी से बचाओ के लिए जरूरी सापधानियों के बारे में बताया गया है वहें परसासनिक पदादिकारियों के साथ चिकत सकों का कहना है कि डेंगू मच्छर का लारवा साफ और इस्थिर पानी में पलता है जिसके काटने से मरीज डेंगू बीमारी की चपेट में आ जाता है और उसकी हालत गंभीर हो जाती है जानकारों का कहना है कि पानी की टैंकी या वर्तनों में रखे गए पानी को हमेशा ढख कर रखना चाहिए जबकि किसी भी गढ़े या नस्थानों पर एकत्रित पानी में केरोसिन या जला हुआ मोबिल डाल देने से उस पानी में डेंगू का लारवा उत्पन नहीं होगा इसके अलावा कूलर या पुराने टैर में भी पानी जमा नहीं होने देने और सोते समय हमेशा मचरदानी का उपयोग करने की बात कही गई है जबकि इस तरह की तमाम सापधानियों का ध्यान रख कर डेंगू को फैलने से रोका जा सकता है चिकित्सकों के अनुसार डेंगू का मचर दिन के समय ही प्रभावी होता है और इससे बचाओ के लिए सभी को हमेशा फूल मां के कपड़े पहनने के साथ सरीर के अधिकतर हिस्सों को ढग कर रखने के अलाबा खड़की दरवाजे पर जाली लगा कर रखना चाहिए अपने बेतन में 25 परतिसत कटवती को लेकर कुलपती के द्वारा जारी किये गए आदेश के विरोध में तिलका मांजी भागलपुर विस्विद्याले सिक्षकेतर करमचारी संग समनवेश समीती की ओर से नाराज कर्मियों द्वारा धरना प्रदर्सन किया गया वहीं बेतन कटवती के फरमान को लेकर अनिस्चित कालिन धरना पर जाने वाले करमियों ने इस आदेश को टीमबीउ के कुलपती का तालिवानी फरमान बताते हुए कहा कि बेतन बुक्तान का कारे बिश्विद्याले का काम नहीं है जब कि यह को सांग का काम है इस दोरान प्रदर्सन कर रहे सिक्षकेतर करमियों ने कहा कि 24 गंटे के अंदर विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर जबाहरलाल ने 25 परतिसत बेतन कटवती कर भेजने का तालिवानी फरमान जारी कर दिया है जिससे वे सभी काफी आक्रोसित हैं और उनका निस्चित कालिन हरताल जारी रहेगा साथी कहा कि उन सभी का पिछले कई मेहों का वेतन बकाया है और जब भी वेतन भुकतान को लेकर बात की जाती है तो TMBU परसासन द्वारा उसमें 25 परतिसत कटोती के बात कही जाती है जो कहीं से भी जायज नहीं है इसके अलाबा प्रदर्शन कर रहे करमियों ने अपनी कई समस्याओं को साजा करते हुए कहा कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो उनका यहां निश्चित काली हरताल आगे भी जारी रहेगा तक वो हम लोग को बेतन एक तो चार महने से हम लोग का बेतन आया है हम लोग का परिवार बाल बच्चा काफी भुखे के कयार पर है हम लोग अपने बच्चे को जो है वो टिशन भी नहीं दे पा रहे हैं और हम लोग को दिक्कत है और यह नया फर्मान इनका चालू हो गया प्राइब प्राइब झाल प्राइब प्राइब। झाल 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 झाल